सब्सक्राइब करिए career adda channel को और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर वीडियो की प्रॉपर नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे।
अच्छा एक चीज़ मैं बता दूँ, स्टूडेंट्स के लिए Semester Exam बहुत बड़ी चीज़ होती है और होना भी चाहिए। जब हम इंजीनियरिंग कर रहे थे तो हमारे लिए भी बड़े सारे चैलेंजेस थे कि Semester Exam में किस तरह से अच्छे नंबर लाए। बहुत सारी टेंशन होती है, इवन दो अगर आप फर्स्ट ईयर में हो तो ऑब्वियसली प्रेशर और ज़्यादा होता है। फर्स्ट ईयर का फर्स्ट सेमेस्टर या सेकेंड सेमेस्टर कहो आप, बहुत टफ होता है, क्योंकि इस टाइम जो सेमेस्टर का एग्जाम होता है वो कहीं ना कहीं चैलेंजेस होता है। हम इंजीनियरिंग में एंट्री लेवल पे गए हुए थे, फर्स्ट ईयर होता है, हमें समझ में नहीं आता कि पेपर कैसे आते हैं, किस तरह से चीज़ें काम करती हैं। तो इस पूरे वीडियो में आपको एक आइडिया ट्रिक बताऊंगा जिससे आप अपना Semester Exam अच्छे से दे सकते हो और बैक पेपर भी नहीं लगेगा। देखो, Semester Exam की अगर आप बात करो ना, तो मैं यही कहूँगा जो लोग अभी तक पढ़, पढ़ नहीं रहे थे, अभी तक हवा हवाई में गेम खेल रहे थे, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ पढ़ना स्टार्ट कर दो। पढ़ोगे नहीं तो पेपर कैसे करोगे? ये लास्ट नाइट वाली स्ट्रेटजी जो है ना, वो बड़ा पुराना हो गया और चीज़ें अब बहुत आगे जा चुकी हैं। टेक्नोलॉजी, पेपर, बहुत सारी चीज़ें चेंज हो गई हैं। पहले होता था कि कुछ सेट होते थे कि ये आने ही आने, इससे रिलेटेड अगर डेरिवेशन नहीं आया तो चलो न्यूमेरिकल आ गया, आप थ्योरेटिकल आ गया, कुछ ना कुछ आता था। अभी पैटर्न चेंज हो चुका है, चीज़ें मतलब हर चीज़ आपके अकॉर्डिंग नहीं हो सकती, तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करना बड़ा ज़रूरी है। और उसके लिए मैं आपको बता दूं कि वो इंजीनियरिंग तक तो ही नहीं सीमित है। मान लो इंजीनियरिंग में आप किसी तरह पास आउट हो जाते हो, बाहर आओगे वहाँ पे भी तो ज़रूरत पड़ेगी, जॉब लेने के लिए जाओगे वहाँ पे भी तो ज़रूरत पड़ेगी, गवर्नमेंट सर्विस की तैयारी करोगे वहाँ पे भी तो ज़रूरत पड़ेगी। तो उस, उन सब बातों को माइंडसेट में रखते हुए आपको अपनी प्रिपरेशन और अपनी स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी। और एक चीज़ मैं बता दूँ, स्टार्टिंग से जब आप पढ़ोगे ना तो वो चीज़ें कहीं ना कहीं आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगी। सेमेस्टर के फाइनल जब सेमेस्टर का एग्जाम आएगा तो ज़्यादा बर्डन आपके ऊपर नहीं रहेगा। स्टेप बाय स्टेप पढ़ो, आप एक टाइम टेबल फिक्स करो, कितने देर फिजिक्स पढ़नी, इतने देर केमिस्ट्री, इतने देर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, इतने देर फ्लूइड मैकेनिक्स, डोम सोम जो भी है सब्जेक्ट, इतने देर कोडिंग पे, प्रोग्रामिंग पे काम करना है। तो एक टाइम टेबल फिक्स करो, उस टाइम टेबल को बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करो। जब वो टाइम टेबल को आप स्ट्रिक्टली फॉलो करोगे ना तो चीज़ें स्मूथ वे में होती चली जाएंगी। मेरा क्या होता था, जब सेमेस्टर का एग्जाम जिस दिन पेपर होता था या पेपर से पाँच सात दिन पहले मैं ज़्यादा पढ़ता नहीं था, मैं बस रिविजन करता था और यही रीज़न था कि मैं इंजीनियरिंग में टॉप किया था। तो ऑब्वियसली ये चीज़ आपके, आप भी कर सकते हो। जो जिस तरीके से मैंने टॉप किया, जिस तरह से मेरी स्ट्रेटजी थी, वो स्ट्रेटजी 200% काम करेगी। आप टाइम टेबल बनाओ, time table short short duration में पढ़ो। बहुत सारे लोग होते हैं कि कहते हैं सर लॉन्ग ड्यूरेशन हम बैठ करके पढ़ नहीं पाते हैं, तो वो भी एक समस्या होती है। तो आप पार्ट पार्ट में पढ़ना सीखो, एक घंटे दो घंटे ऐसे ऐसे पार्ट में एक ब्रेक लो, उसके बाद पढ़ो, लेकिन रेगुलरली पढ़ो। रेगुलर पढ़ने से ना आपको आपकी हैबिचुअल रहोगे और कहीं ना कहीं चीज़ें आपके लाइफ में स्मूथ वे में चलती रहेंगी। और जब आप रेगुलर पढ़ोगे, चीज़ें सही से करोगे, तो ऑब्वियसली आपके लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटी जनरेट होंगी और लाइफ में आप आगे बढ़ोगे। गेट का पेपर हो गया या फिर अदर गवर्नमेंट सर्विस हो गया, प्राइवेट इंडस्ट्री हो गया, हर जगह आपको प्रिपरेशन तो करनी पड़ेगी। अगर यहाँ आप छोड़ दोगे सेमेस्टर का, पाँच यूनिट नहीं पढ़ोगे, पाँच यूनिट अगर आप नहीं कवर करोगे तो आपके लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। वो टाइम खत्म हो गया, वो ज़माना खत्म हो गया कि बिना पाँच यूनिट कवर किए आप Semester Exam दे देते थे, गवर्नमेंट सर्विस में आ जाते थे। अब वो टाइम नहीं, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों आपको पढ़ना पड़ेगा, वो पाँचों यूनिट पढ़नी पड़ेगी। हो सकता है कि कॉम्पिटिशन यहाँ पे सेमेस्टर में वो कोई यूनिट ना आए, लेकिन कंपटीशन में वो यूनिट पूछ ले, तो आप क्या करोगे? तो आप एक टाइम टेबल बना करके रेगुलर वे में पढ़ाई करो और प्रॉपर वे में उस टाइम टेबल को फॉलो करो। कंटिन्यू स्टडी जो है वो आपको कहीं ना कहीं रिजल्ट ओरिएंटेड आपको पढ़ाई कराती है। और उसमें आपको मैं ये कहूँगा, जब Semester Exam में जाते हो तो सबसे पहले अपने न्यूमेरिकल पोर्शन में मैं सबसे ज़्यादा स्कोर कहाँ करता था, मैं इंटरनल टॉपर कभी नहीं बना। मेन रीज़न यही था कि मैं एक्सटर्नल टॉपर बना था। एक्सटर्नली मैं बहुत ज़्यादा नंबर गेन कर ले जाता था, 62, 63, 65 ऐसे परसेंट आए थे, तो इंटरनली एक्सटर्नली मिला करके वो 75, 80 ऐसे बन जाते थे मार्क्स। तो अगर आप एक्सटर्नली मेहनत करते हो, अगर न्यूमेरिकल पोर्शन पे वर्क करते हो, न्यूमेरिकल पे क्योंकि पूरे नंबर मिलते हैं, थ्योरेटिकल पे पूरे नंबर नहीं मिलेंगे, लेकिन न्यूमेरिकल पे आपको पूरे नंबर मिलेंगे। तो ऑब्वियसली आप न्यूमेरिकल पोर्शन पे ज़्यादा ध्यान दीजिए अपनी मैथमेटिक्स को। अगर इंजीनियरिंग आए तो करने आए तो मैथमेटिक्स ऑब्वियसली आपकी स्ट्रांग होगी होगी। तो बस ये वीडियो में एक मेरा छोटा सा सजेशन था सारे इंजीनियरिंग स्टूडेंट या नॉन इंजीनियरिंग स्टूडेंट जो भी सेमेस्टर के एग्जाम देने जा रहे हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल है। और जो लोग टेलीग्राम पे है, career adda channel टेलीग्राम पे भी है, वहाँ पे भी जाके ज्वाइन जरूर करें। Thank you.